भाई सुन लो छह जो जो छह नमाज थी उनको कोई पक्की नहीं थी वे भी हटेंगी। वे भी हटेंगी यहाँ कोई वो नहीं है यहाँ से चलो यहाँ से।
देवे कौन है परमिशन बना
कुछ नहीं दे रखी भाई भाई साहब आप वो देख लो ना पंद्रह साल तो रोड को नहीं हुए नहीं पंद्रह साल से पढ़ा रहे हैं।
The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, The Live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। देश में जिस तरीके की हरकतें की जा रही हैं हिंदूवादी संगठनों के द्वारा, जो चरमपंथी संगठन है, इनसे देश की अस्मिता को भी नुकसान पहुँच रहा है। विदेश में बैठे हुए लोग जब ये भारत देश का नाम लेते हुए टिप्पणी करते हैं कि भारत देश में कुछ ऐसे लोग हैं जो नफरत को बढ़ावा दे रहे हैं, जो अल्पसंख्यकों को निशाना बना रहे हैं, जो मुसलमानों को नमाज पढ़ने से रोक रहे हैं, तो इससे देश की अस्मिता भी तार-तार होती है। लेकिन जो लोग इस देश में बवाल करने वाले हैं, जो लगातार मुसलमानों को टारगेट करते रहते हैं, उनमें कोई बदलाव आता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। कई बार ऐसा हुआ कि कई बार विदेशी लोगों ने टिप्पणियाँ की हैं इस बात को लेकर कि भारत में मुसलमानों की स्थिति दयनीय है, लेकिन उसके बाद भी ये सुधार नहीं कर रहे ये लोग, और ना ही बड़ी कुर्सियों पर बैठे हुए लोग अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के लिए कोई कदम उठा रहे हैं। आप साफ तौर पर समझिए कि अभी हाल फिलहाल में आपने देखा गुरुग्राम में किस तरीके से बवाल मचा। इसके पहले भी, एक साल पहले भी बवाल मचा था, जब खुले में नमाज अदा करने के लिए मुसलमान जा रहे थे तो बजरंग दल वाले वहाँ उत्पात मचाने पहुँच जा रहे थे। अब एक बार फिर से जब शासन प्रशासन द्वारा छह जगहें चयनित कर दी गई हैं, उसके बाद भी ये बजरंग दल के लोग विध्वंस करने आ जाते सिर्फ इसलिए कि यहाँ नमाज नहीं अदा कर सकते, जबकि इसमें इनका कोई प्रॉफिट नहीं है, ना ही इसमें इनका कोई नुकसान है। मतलब ये बस बवाल, नफरत फैलाने के लिए ये करना चाहते हैं और कुछ नहीं है। देखिए, एक अब्दुल्ला अलमानी है जिन्होंने बाकायदे ट्वीट करते हुए लिखा है, कुछ चीजें लिखी है भारत देश के बारे में और कहा है भारत देश में क्या हो रहा है। वो जो है ऑथर है, उन्होंने बाकायदे लिखा क्या है, जरा आप ये देख लीजिए। उन्होंने लिखा कि इंडिया टुडे की उस खबर को ट्वीट करते हुए, उसका वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा, जिस खबर में बताया जा रहा है किस तरीके से बजरंग दल के लोगों ने जाकर वहाँ पर उत्पात मचाया। उस खबर को साझा करते हुए लिखते हैं कि अनदर पिक्चर ऑफ हेट्रेड, मतलब जो हेट्रेड बढ़ रही है टुवर्ड्स मुस्लिम इन इंडिया, कि ये एक और तस्वीर, या अनदर, मतलब भारत के मुसलमानों के प्रति नफरत की एक और तस्वीर, ये एक और तस्वीर सामने आई है, भारत के मुसलमानों से नफरत की जा रही है। आगे लिखते हैं कि a group of Muslims wanted to perform Friday prayers, मतलब जो फ्राइडे की प्रेयर्स होती है, जुमे की नमाज एक तरीके से, perform Friday prayers yesterday in an open area. यानी कुछ मुस्लिम ग्रुप्स हैं, कुछ लोग हैं मुस्लिम्स के, वो चाह रहे थे कि ओपन एरिया यानी खुले क्षेत्र में वो नमाज अदा करना चाहते थे, जो फ्राइडे की उनकी प्रेज होती है, जुमे की नमाज होती है उसको।
That does not disrupt public interest और ट्रैफिक आइदर। मतलब वो ना किसी तरीके का यातायात बाधित कर रहे थे, वो एक खुली जगह थी, वहाँ पे किसी को कोई आपत्ति नहीं थी। But a group of Hindu extremes, but एक चरमपंथियों का Hindu group as usual spoiled the gathering. वहाँ चरमपंथियों के एक समूह ने उस सभा को खराब कर दिया। वहाँ पर लोगों ने फिर उसके बाद अपना जो है बुरिया बिस्तर वहाँ से बांधना शुरू कर दिया, जो मुस्लिम शख्स वहाँ पर आए थे नमाज पढ़ने के लिए। तो ये तस्वीरें निकलकर सामने आई। आप अंदाजा लगाइए बजरंग दल के लोगों ने किस तरीके से उत्पात मचाया। मतलब बजरंग दल के, के नमाज को बाधित किया और साथ ही साथ नारेबाजी भी उनके खिलाफ की है। आप अंदाजा लगाइए, उनका ट्वीट था। एक और ट्वीट उन्होंने किया बाद में कि Muslims of India are required together their strength and oppose this extreme. दुर्भाग्य से भारत के मुसलमानों को अन्य मुसलमानों के समर्थन की प्रतीक्षा करने की बजाय अपनी ताकत बढ़ाने और इस अतिवाद, जो ये अति बढ़ जाइए, इसका विरोध करने की आवश्यकता है, जो दुर्भाग्य से उनके शासन की नीतियों के अधीन है। पहल भारतीय मुसलमानों की ओर से होनी चाहिए, फिर दुनिया भर के मुसलमान आगे बढ़ सकते हैं। यानी साफ तौर पे कहा जा रहा है कि इन सब चीजों का जिस तरीके से प्रेयर्स को लेकर, फ्राइडे प्रेयर्स को लेकर यह विध्वंस हो रहा है, इसमें मुसलमानों को आगे आने की जरूरत है। वो आगे आए, फिर उसके बाद दुनिया भर का मुसलमान एक साथ खड़ा होकर उनके साथ चलेगा। ये सीधे तौर पर आ, मतलब कहा जा रहा है। तो आप बताइए किस तरीके से अरबी शेख ने ये वीडियो साझा करते हुए ये लिखने और बताने की कोशिश की कि किस तरीके से भारत में मुसलमानों के प्रति नफरत हो रही है। The wire ने भी इस खबर को तरजीह दी, लिखा है गुड़गांव बजरंग दल ने खुले में नमाज को बाधित किया, लोगों के खिलाफ की नारेबाजी। यानी बजरंग दल के सदस्यों ने हरियाणा के गुड़गांव में सेक्टर उनहत्तर में शुक्रवार को खुले में नमाज को बाधित किया, जिसके कारण नमाज अदा कर रहे सौ लोगों के एक समूह को वहाँ से जाने के लिए मजबूर होना पड़ा। 2021 में जिला प्रशासन ने इस स्थान को नमाज अदा करने के लिए खुले स्थलों में चिन्हित किया था। यानी आप अंदाजा लगाइए कि ये सीधे सीधे गुंडागर्दी है, जिसको सरकार ने, प्रशासन ने, सबने चयनित कर दिया उस जगह को कि हाँ यहाँ पर नमाज अदा की जा सकती है। ये उन छह जगहों से जहाँ खुले में नमाज अदा कर सकते हैं, तब ये बवाल करने की कोशिश की जा रही है। दरअसल पुलिस ने कहा कि बजरंग दल के जिला सुरक्षा प्रमुख अमित सिंह हिंदू के नेतृत्व में संगठन के लगभग 15 सदस्यों ने सेक्टर उनहत्तर हरियाणा शहरी प्राधिकरण की भूमि पर खुले में नमाज के खिलाफ नारेबाजी करके उसे बाधित कर दिया। बादशाहपुर थाने के एसएचओ उमेश कुमार ने बताया कि सूचना मिलने के बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुँची और देखा कि मुस्लिम समुदाय के लोग वहाँ से जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि टीम ने बजरंग दल के सदस्यों को वहाँ जाने को जाने से कहा, मतलब जाने को कहा वहाँ से, जिसके बाद स्थिति काबू पाया गया। कुमार ने कहा कि स्थान छह चिन्हित स्थलों में से एक है, हमें कोई शिकायत नहीं मिली है और अगर शिकायत मिलती है तो कानून सम्मत कार्रवाई की जाएगी। दरअसल दक्षिणपंथी जो संगठन है उनके सदस्य अमित हिंदू ने आरोप लगाया कि नमाजी क्षेत्र में हरित पट्टी पर अतिक्रमण कर रहे थे। उन्होंने कहा कि स्थान नमाज अदा करने के लिए अस्थायी आधार पर आवंटित किया गया है। उन्होंने दावा किया कि अब दूसरे जिलों और राज्यों से कुछ लोग यहाँ नमाज अदा करने आ रहे हैं। मतलब आप समझिए, नमाज अदा करना क्या हुआ, एक प्रे करना हुआ, अपने ईश्वर को, अपने अल्लाह को जिसको वो मानते हैं उसकी इबादत करते हैं।
लेकिन उसमें भी तकलीफ है। अगर इस तरीके से उनके आर्टिकल 25 का हनन किया जाएगा, जो हमें आर्टिकल 25 ये बताता है कि हम अपने धर्म के अनुसार वो चीजें कर सकते हैं। अगर हिंदू हैं तो पूजा पाठ अर्चना कर सकते हैं, अगर मुस्लिम्स हैं तो नमाज अदा कर सकते हैं, और ईसाई है तो चर्च में जाकर प्रे कर सकते हैं, कहीं बैठ के प्रे कर सकते हैं। ईश्वर तो सर्वज्ञ है, ये हिंदू धर्म में भी कहा गया है। लेकिन फिर भी वहां पर नमाज अदा करने से ना जाने इनको क्या आपत्ति है, ना जाने किस बात को लेकर ये हिंदूवादी संगठन हमेशा बवाल करने की मुद्रा में रहते हैं। पिछले साल भी खूब बवाल किया गया, पिछले साल इस पर खूब राजनीति भी हुई, मनोहर लाल खट्टर का भी बयान आया इस मसले को लेकर कि ऐसा है वैसा है, लेकिन जब छह जगह, जगह चयनित कर दी गई हैं तो फिर किस बात का बवाल? ये अपने आप में बड़ा सवाल है कि ये जब आ, सरकार ने, प्रशासन ने कह दिया है, लेकिन उसके बाद भी ये सब हो रहा है। दरअसल पिछले साल भी प्रशासन ने मुस्लिम समुदाय द्वारा नमाज अदा करने के लिए H S I C C ground में एटलस चौक, उद्योग विहार फेज टू में पीपल चौक, उद्योग विहार फेज फोर में एच एस वी पी की जमीन, सेक्टर उनतीस में लेजर वैली ग्राउंड, सेक्टर बयालीस में एच एस वी पी की जमीन और सेक्टर उनहत्तर में एच एस वी पी की जमीन सहित छह स्थलों को चिन्हित किया था। ये वो छह स्थल हैं जहां पर नमाज अदा की जा सकती है, लेकिन फिर भी ये बवाल कर रहे हैं। इसीलिए एक अरबी शेख को कहना पड़ रहा है, अरब देश के शेख को कहना पड़ रहा है कि किस तरीके से बजरंग दल वहां पर उत्पात मचा रहे हैं। बजरंग दल की वजह से जो मुस्लिम्स हैं वहां पर उन्हें नमाज नहीं अदा करने दिया गया। उन्होंने बाकायदा अपनी टाट पट्टी जो बिछाते हैं नमाज अदा करने के लिए, उसको हटाकर उनको वहां से जाना पड़ा। आप अंदाजा लगाइए ये किस तरीके का एक तानाशाही रवैया अपनाया जा रहा है। और सरकार को भी इस ओर ध्यान देना चाहिए, ऐसे संगठनों संगठनों पर तो बैन लगा देना चाहिए जो नफरत को बढ़ावा दे रहे हैं। लेकिन मनोहर लाल की सरकार जो है पता नहीं क्या कर रही है। ना मोदी सरकार इस पर एक्शन ले रही है, ना मनोहर लाल सरकार एक्शन ले रही है, जबकि एक्शन लेना चाहिए। अगर अल्पसंख्यकों के हितों का हनन हो रहा है, उन्हें चयनित जगह पर भी नमाज नहीं अदा करने दिया जा रहा, अपने हिसाब से उन्हें एक्टिविटी नहीं करने दी जा रही जो उनके धर्म के अनुसार होती है, तो फिर सरकार को सामने आना चाहिए और सरकार को सीधे ऐसे संगठनों पर बैन लगाना चाहिए, इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करनी चाहिए जो वहां पहुंचकर उत्पात मचा रहे थे। तस्वीरें हमने आपको दिखाई थी किस तरीके से वहां बवाल कर रहे थे, भगवा पटका डाल लिया, तिलक लगा लिया, बड़ी बड़ी दाढ़ी हो गई, तो बस बवाल करने का सर्टिफिकेट मिल गया है अगर बजरंग दल में आ गए तो। ऐसे संगठनों की वजह से देश में नफरत फैल रही है। शुरुआत में जो हमने बात बोली कि इस तरीके से जब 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 ऐसी प्रतिक्रियाएं होती हैं, बाहर से प्रतिक्रिया आती है, तो इससे देश का नाम खराब होता है। तो ये ऐसे संगठन है जिन्होंने देश के आ, आ, का मान बढ़ाने के लिए, सम्मान बढ़ाने के लिए या देश को ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए कोई काम नहीं किया, लेकिन बार बार ये लोग देश को बदनाम करने की जरूर कोशिश करते हैं। The live TV को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The Live TV, सच सबसे आगे।